नागिन बनी सौतन। एक बड़े शहर में अमित अपनी माँ निर्मला और पत्नी खुशबू के साथ रहता है। अमित पढ़ा लिखा और मॉडर्न है। वो उसकी माँ भी मॉडर्न है, जबकि खुशबू गांव की लड़की है, जिसको शहर के रहन सहन का कोई अंदाजा नहीं है। एक दिन अमित बाहर से एक लड़की के साथ आता है। दोनों के गले में फूल मालाएं पड़ी हुई हैं। अमित, ये लड़की कौन है और तुम दोनों ने ऐसे कपड़े क्यों पहने हुए हैं?
अरे माँ, आप भी बेवजह परेशान हो रही हो और अनजान बन रही हो। क्या आपको पता नहीं है कि शादी के कपड़े हैं और मैंने शादी कर ली है?
क्या?
हाँ माँ, यह है मेरी नई मॉडर्न पत्नी शिवांगी।
तभी अंदर से खुशबू आ जाती है। <laughs> हे राम, ये क्या अनर्थ कर दिया आपने। अब मैं कहाँ जाऊंगी? मैं कैसे रहूंगी? <laughs>
ठीक है ठीक है, इस घर में ही रह लेना, लेकिन घर का सारा काम तुम करोगी और शिवांगी की सेवा भी करोगी।
अमित बेटा, तुमने शादी से पहले एक बार भी मुझे बताना जरूरी नहीं समझा।
माँ, आप ही तो हर रोज कहती थी कि अमित किसी मॉडर्न लड़की से शादी कर ले। वैसे भी हम इस गवार से तंग आ चुके थे माँ। खुशबू, आज तुम तैयार हो जाना, हम बाहर पिज्जा खाने चलेंगे।
पिज्जा? ये क्या होता है?
अरे जब खाएंगे जब देख लेना।
अमित और खुशबू शाम को पिज्जा खाने जाते हैं, लेकिन खुशबू वहां तेज तेज बातें करने लगती है, जिससे अमित परेशान हो जाता है और तभी वेटर पिज्जा लेकर आता है।
बहुत परेशान हो रही थी पिज्जा देखने के लिए, अब देखो कैसा होता है। और धीरे धीरे बात करो, ये हमारा घर नहीं है।
अच्छा, तो ये होता है पिज्जा।
तुमको पहले से ही पता था तो सुबह से मेरा दिमाग क्यों खा रही थी?
हाँ, ये केक है, सब्जी और मिर्च वाला केक ही तो है। यह सुनकर वहां बैठे सभी लोग हंसने लगते हैं।
और माँ, आपने उस दिन का नहीं देखा था क्या?
मैं सोच रही थी कि एक साड़ी मंगा लेती हूँ।
हाँ तो किससे मंगाओगी? मैं ले आऊंगा।
अरे आप क्यों परेशान होते हैं, अम्मा जान है ना।
अम्मा जान, ये कौन है?
सारा दिन तो फोन में चलाते रहते हो, अपने लिए भी शर्ट मंगाई थी ना।
अरे भगवान, वो अमेज़न है, अम्मा जान नहीं, अमेज़न, अमेज़न। मैं परेशान हो गया था तुमसे। चलो अब अपने काम पर लग जाओ और वो रूम खाली कर दो।
खुशबू रोते हुए अपना सामान अमित के रूम से बाहर निकालने लगती है और शिवांगी का बैग अंदर रख देती है। खूब रो खुशबू, जितना मर्जी रोना है, वैसे भी जल्द ही तुझे खून के आंसू रोने पड़ेंगे। सिर्फ नाम की खुशबू रह जाएगी, क्योंकि एक दिन तुम में से बदबू आया करेगी। <laughs> खुशबू अब घर के कामों में लग जाती है और कुछ दिन वह यूं ही बिता देती है।
एक दिन अमित और उसकी माँ निर्मला घर से बाहर गए होते हैं। खुशबू घर के काम कर रही होती है, तभी वह देखती है कि एक नागिन घर में घूम रही है। सांप! सांप! घर में सांप! शिवांगी, कहाँ हो तुम? जल्दी आओ, घर में एक बड़ा सांप है। तब तक सांप गायब हो जाता है। क्यों, क्या हुआ? क्यों चिल्ला रही हो? तुमने देखा नहीं क्या? यहाँ भी बहुत बड़ा और विषैला सांप था। यहाँ कुछ भी नहीं है। तुमने जानबूझकर मेरी नींद खराब की है। अब तुम्हारी सजा ये है कि तुम शाम तक घर के बाहर रहोगी। मुझे घर से बाहर मत निकालो, घर में सांप है, वो तुमको काट सकता है। खुद सांप से इतना डर रही हो तो मुझे क्या खाक बचाओगी? चलो बाहर निकलो अब यहाँ से। शिवांगी खुशबू को घर से बाहर निकाल देती है। मैं अब आराम से इस घर में स्वतंत्र होकर घूम सकती हूँ। कोई नहीं है अब मुझे यहाँ रोकने वाला। जो मन होगा अब मैं वही करूँगी। शिवांगी नागिन बनकर पूरे घर में आराम से घूमने लगती है। खुशबू बाहर खड़े होकर रो रही है। तभी वह देखती है कि दूर बैठी एक बूढ़ी महिला रो रही होती है। खुशबू दौड़कर उनके पास जाती है। क्या हुआ अम्मा, आप रो क्यों रही हो? बेटी, मेरे पास अच्छे जूते नहीं है और मेरे पैर में कांटा लग गया है, जिसके कारण मुझे अब बहुत पीड़ा हो रही है। अम्मा जी, आप मेरे जूते ले लीजिए, मैं आपके पैर का कांटा भी निकाल देती हूँ। खुशबू ने पैर से कांटा बाहर निकाल दिया और बूढ़ी औरत को इससे बहुत आराम मिला। बेटी, तू मेरे लिए अपना दुख भी भूल गई थी और मेरी देखभाल की। अब तू बता कि क्यों रो रही थी? खुशबू बूढ़ी अम्मा को सारी बात बता देती है। मैंने तेरे घर के अंदर देख लिया है कि क्या चल रहा है। तेरी प्राणों को खतरा है। मैं तुझे ये ताबीज देती हूँ, इसे अपने हाथ में बांध लो। आप कहाँ रहती हो? दूर उस पहाड़ी के पीछे मंदिर है, मैं उसी के पास रहती हूँ। जब तुम्हें खतरा महसूस हो तो कभी भी आ जाना। यह कहकर बूढ़ी महिला पहाड़ी की ओर चली जाती है। ये संगीत की आवाज घर से आ रही है, खिड़की से देखती हूँ। खुशबू खिड़की से झांक कर देखती है तो उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। वह बार बार आंखें खोलकर देखती है। नहीं, ये नहीं हो सकता। ये क्या देख रही हूँ मैं? शिवांगी नागिन है? किसको बताऊं ये बात? अमित जी ने एक नागिन से शादी क्यों की? शिवांगी इस बात से अनजान घर में कभी नागिन और कभी मानव रूप में आकर पूरी स्वतंत्रता से घूम रही है। मैं माँ जी और अमित के आने तक यहीं इंतजार करती हूँ। उनके आते ही उनको सब कुछ बता दूंगी। कुछ समय बाद ही निर्मला और अमित घर आ जाते हैं।
अरे तुम घर के बाहर क्यों खड़ी हो?
घर के काम से बचने के लिए खड़ी होगी और क्या, और वो बेचारी शिवांगी अकेले काम में लगी होगी।
खुशबू बहुत कामचोर है।
मुझे आप दोनों को कुछ बताना है।
हमें तुम्हारी बकवास नहीं सुननी है, चुपचाप अंदर चलो।
बहुत जरूरी बात बतानी है। हमारे लिए तू भी जरूरी नहीं है तो तेरी बातें क्या जरूरी होंगी? हाँ। ठीक है, मत सुनो, अंदर जाकर खुद ही देख लेना। हाँ हाँ, देखते हैं कि क्या है। अमित दरवाजा खटखटाता है और शिवांगी बिल्कुल नौकरानी के भेष में दरवाजा खोलने आ जाती है। शिवांगी को काम करते देखकर अमित को गुस्सा आ जाता है और वह जोर से चिल्लाता है।
खुशबू, शिवांगी काम क्यों कर रही है? तुम इसलिए ही बाहर खड़ी थी ताकि तुम्हें काम ना करना पड़े। हम सिर्फ एक दिन के लिए घर से बाहर क्या चले गए और तुमने उस दिन ही शिवांगी को नौकरानी बना दिया।
खुशबू को क्यों डांट रहे हो? ये मेरा ही घर तो है, काम करना भी मेरी ही जिम्मेदारी है ना। मैंने सारा काम खत्म कर दिया था। अच्छा, तो फिर शिवांगी पागल हो गई है क्या? जाओ मेरी आंखों के सामने से दूर चली जाओ। मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ, आप मेरी बात तो सुनो। हमें कुछ भी नहीं सुनना है, तुम यहाँ से चुपचाप चली जाओ बस। खुशबू रोते हुए किचन में चली जाती है और पीछे से शिवांगी भी आती है। क्या बताना चाहती हो तुम? मैं तुम्हारी सच्चाई इनको बताना चाहती हूँ। क्या देखा तुमने? मैंने जो भी देखा मैं वो जाकर बता रही हूँ और इस बार मुझे कोई भी नहीं रोक सकता। रुको। खुशबू जल्दी से अमित और निर्मला के पास पहुंच जाती है। आप मेरी बात को सुनो या मत सुनो, लेकिन मैं आपको शिवांगी का सच बताना चाहती हूँ।
कैसा सच?
शिवांगी एक नागिन है।
क्या?
खुशबू की बात सुनकर सभी चौंक जाते हैं।
कहानी जारी रहेगी।
ऐसी इंटरेस्टिंग story देखने के लिए Subscribe करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी story आपसे मिस ना हो जाए।